नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jai Academy में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे iti वालों के लिए, जो बच्चे या शिक्षक विद्यार्थी जो iti कर रहे हैं या कर चुके हैं, उनके लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना के तहत उनके भविष्य के निर्माण के लिए बहुत ही अच्छा कदम उठाने जा रही है। लेकिन दोस्तों, हम पूरी बात करें उसके पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको सारी अपडेट्स प्राप्त होती रहे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना के बारे में, जो न्यूज़पेपर में, अखबार में ये खबर बहुत ही अच्छी तरीके से निकली हुई थी, तो हमने सोचा इसको क्यों ना शेयर किया जाए। जो विद्यार्थी iti कर रहे हैं और अपने भविष्य के प्रति चिंतित है, निश्चित रूप से यदि कोई डिग्री लेता है तो उस डिग्री के तहत वो अपने भविष्य का निर्माण करना चाहता। तो चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों, एक लाख युवाओं को अप्रेंटिसशिप कराएगी सरकार। जी हाँ, अप्रेंटिस iti करने के बाद अप्रेंटिस होता है, अप्रेंटिस करने के बाद अस्थायी रोजगार में बच्चे लगते हैं। तो ये है खबर जो है, खबर में पूरा डिटेल हम एक बार आपको बताने की कोशिश करेंगे। आप इसको ज़रूर जानें और अपने भविष्य में जो है इसका उपयोग, सदुपयोग ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, प्रदेश सरकार मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना के तहत एक लाख iti प्रशिक्षित युवाओं को रोजगार व सेवा योजन के पोर्टल में रजिस्टर्ड सत्रह हजार निजी प्रतिष्ठानों में अप्रेंटिसशिप के आधार पर प्रशिक्षण दिलवाएगी। इसके बाद उन्हीं उद्योगों में प्रशिक्षार्थियों को स्थायी नौकरी दिलाने की कोशिश करेगी। राष्ट्रीय शिक्षुता प्रोत्साहन योजना की कमियों से सबक। प्रदेश सरकार 2016 में शुरू की गई राष्ट्रीय शिक्षुता प्रोत्साहन योजना की कमियों से सबक लेकर मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना को और प्रभावी ढंग से संचालित करने की तैयारी कर रही है। जी हाँ, नेशनल लेवल पे ये जो है पहल 2016 में ही शुरू किया गया था, लेकिन उसका जो है लाभ उत्तर प्रदेश नहीं पा रहा था। उसी को पूरी तरह सफल बनाने के लिए मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा ये कदम उठाया गया है। तो अप्रेंटिसशिप के एवज में उद्योग इन युवाओं को न्यूनतम छः हज़ार रुपया महीना देंगे। इसके लिए प्रदेश सरकार ने इस साल अपने बजट में सौ करोड़ रुपए की व्यवस्था की है। केंद्र की योजना राष्ट्रीय शिक्षुता प्रशिक्षण योजना के तहत 2019-20 तक पूरे देश में 50 लाख युवाओं को उद्योगों में अप्रेंटिसशिप करने का लक्ष्य रखा गया था।
लेकिन पिछले चार सालों में साढ़े तीन लाख युवाओं ही अप्रेंटिसशिप पर रखे जा पाए हैं। यूपी में केवल तीस हज़ार iti प्रशिक्षित उद्योगों में अप्रेंटिसशिप पर हैं। अब सरकार का प्रयास है कि हर उद्योग कम से कम पाँच प्रशिक्षार्थियों को अप्रेंटिसशिप पर रखे। दूसरी बात, इस तरह सफल होगी योजना, इसके लिए क्या करना है? प्रदेश के रोजगार व सेवा योजना विभाग ने युवाओं को रोजगार देने के लिए अलग से इंटीग्रेटेड एम्प्लॉयमेंट पोर्टल तैयार किया है। Seva Yojan dot U P dot N I C dot in portal में सत्रह हज़ार निजी उद्योगों को पंजीकृत किया गया। केंद्र सरकार की व्यवस्था के उद्योग अपने यहाँ कुल कर्मियों का ढाई से पंद्रह फीसदी तक iti प्रशिक्षित युवाओं को अप्रेंटिसशिप पर रखेंगे। प्रदेश सरकार मुख्यमंत्री शिक्षुता योजना के तहत इस नियम को मानने के लिए उद्योगों पर जोर डालेगी। तो ये रही बात दोस्तों iti करने वाले विद्यार्थियों के लिए, ये उनके भविष्य के लिए एक सकारात्मक पहल है प्रदेश सरकार की। तो दोस्तों धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट भी किया करें, जिससे वीडियो को और अच्छा बनाया बनाने का हम प्रयास कर सकें। थैंक यू दोस्तों।